So hey hello guys, welcome to Destroyer Gaming and Tech. तो जैसे कि आपने यहाँ पे थंबनेल और टाइटल में पढ़ लिया होगा, मैं आपको देने वाला हूँ top five T H fifteen bases जो कि बहुत मुश्किल से ट्रिपल होते हैं, कभी कभी तो टू स्टार भी बहुत मुश्किल से होते हैं। So without any further delay let's get started into the video. So सबसे पहला base ये आपको दिख रहा होगा आपके स्क्रीन पे, तो ये इसका नॉर्मल व्यू है, ठीक है। ये base मैं आपको रिकमेंड करूंगा तभी जब आप पुशिंग के लिए जा रहे हो। इस base को ट्रिपल करना इतना आसान नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे करके ये base बिल्ड हुआ है। तो यहाँ पे ना टाउन हॉल के साइड में बहुत सारे ट्रैप्स वगैरह है, तो इसलिए इस base को प्रोटेक्शन अच्छा खासा मिल जाता है। तरफ कि आपके ओपोनेंट को कैसा दिखेगा, तो ये दिखेगा आपके ओपोनेंट को, उसको देख के लगेगा कि ये पूरा खाली खाली सा है एंड वो कुछ भी करेगा ना भाई, उसकी हालत ख़राब हो जाएगी। तो वॉल व्यू में यहाँ पे आपको दिख रहा है ऐसे आपको वॉल्स वगैरह लगा रहे हैं, सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से ले लीजिएगा। तो दूसरा base, ये मेरा फेवरेट base है। आजकल आ, लोग क्या कर रहे हैं, आजकल बहुत ज़्यादा लोग आ, सुपर आर्चर ब्लिम्प क्लोन कर रहे हैं। तो ये देखिए, मतलब उसको इसी वाले, मतलब इस वाले ऊपर वाले साइड से आना पड़ेगा। मोनोलिथ पे अगर वो ड्रॉप करेगा तो उसका मतलब यहाँ पे पहले तो बहुत सारी चीज़ें उड़ जाएंगी। दूसरा, अगर मोनोलिथ की जगह किसी भी और साइड से घुसने की उसने कोशिश की ना, तो मतलब ये जाइंट बॉम्ब्स उसको उड़ा देंगे। तो ये एक बहुत ही सही base हो सकता है अगर आप इसको यूज़ कर रहे हो तो। तो या तो अभी इसका स्काउट व्यू वगैरह देख लेते हैं, ठीक है। तो ये base मेरे को अभी तक का सबसे फेवरेट लगा है। Let's see क्या होता है, कैसा काम करता है ये base वॉर में, ठीक है। लगा के देखिए आप भी, मजे आएंगे आपको भी, ठीक है। base का स्काउट व्यू मिल जाएगा आपको, ठीक है। इसके स्काउट व्यू में आप इसको देख पा रहे हैं कि आपके ओपोनेंट को कुछ भी नहीं दिखेगा कि कहाँ ट्रैप है, कहाँ क्या है, कुछ नहीं दिखेगा। तो जब वो यहाँ पे नीचे ड्रॉप करेगा वो लिटरली मौत के कुएं में गिर जाएगा। ये इसका वॉल व्यू है, इस तरह से आपको वॉल्स वगैरह दिखेंगी। सो, अब हम लोग चलते हैं the third and the last base की तरफ, जो कि ये है आपके स्क्रीन पे। इसको आप यूज़ कर सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा डिफेंस दे रहा है लेजेंड पुशिंग अगर आप कर रहे हैं तो, क्योंकि ये जो है ना ये बहुत फैला हुआ base है। इसको ट्रिपल करने के लिए आ, लोग काफ़ी ज़्यादा मेहनत, अगर आप तीन आइस गोलम दे देंगे अंदर तो काफ़ी टाइम वेस्ट होने का चांसेस है, तो टाइम फेल हो जाता है लोगों का। इसका स्काउट व्यू इधर आपने देख लिया है। सो ये है पूरा स्काउट व्यू, ठीक है, कि आपके ओपोनेंट को कैसा दिखेगा ये base. सो ये इस तरह के वॉल्स दिख जाएंगे आपको इधर। सो गाइज यही था होल वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर ठोकना, नए हो चैनल पे तो SUBSCRIBE जरूर ठोकना। Thank you watching Destroyer Gaming and Tech. सारे बेसेस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आपको नेक्स्ट किसी भी टाउन हॉल का base चाहिए तो यार कमेंट सेक्शन आपके लिए ही है। Thank you for watching, let's go bye.